Hello everyone, greetings from Dr Rashmi's homoeopathy. Friends, आज हम बात करने वाले हैं hearing loss के बारे में, यानी सुनने की शक्ति में कमी। पहले बुजुर्गों में सुनने की शक्ति को के प्रॉब्लम सुनने को मिलती थी कि एज के साथ सुनने की शक्ति कम होती जाती रहती है, क्योंकि जो हमारे फाइव सेंसेस होते हैं, यानी कि हमारे सुनने की शक्ति, हमारे देखने की शक्ति, हमारे सूंघने की शक्ति, हमारे टेस्ट की और हमारे टच की, ये फाइव सेंसेस होते हैं जो हमारी क्वालिटी ऑफ लाइफ को डिसाइड करते हैं। अगर इनमें कोई भी प्रॉब्लम आती है तब हमारी क्वालिटी ऑफ लाइफ डिस्टर्ब होती है। तो फ्रेंड्स, जो hearing loss होता है आजकल बहुत ज़्यादा देखने को मिल रहा है। तो आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि एज के अलावा और कौन से रीज़न है जिसके कारण hearing loss होता है, इसके क्या-क्या ट्रीटमेंट होते हैं और homeopathy के कौन सी इंपॉर्टेंट मेडिसिन है जो इसमें दी जाती है। तो फ्रेंड्स, पूरे डिटेल में हम बात करेंगे hearing loss के बारे में। तो hearing loss के बारे में जानने से पहले हमको जानना चाहिए कि जो हियर, हमारा जो ईयर का स्ट्रक्चर होता है वो कैसा होता है। ये है आपका ईयर, यहाँ पे मैंने इसको ड्रॉ किया है, आप इसको देख सकते हैं। ये है हमारा, यहाँ से हमको आवाज़ अंदर जाती है, जो हमारे कान की जो पाइप होती है, जो नली होती है, ये होती है। यहाँ पर मैंने तीन हड्डियाँ ड्रॉ की हुई हैं और इसके बाद ये जो स्ट्रक्चर है ये हमारा अंदर का है, जो हमारा इंटरनल ईयर है, जो हड्डियाँ हैं ये हमारा मिडिल ईयर है और हड्डियों से बाहर ये जो पाइप गई हुई है ये हमारा आउटर ईयर है। तो इसके बेसिस पर अगर आपका ये जो मैंने लाइन ड्रॉ किया है, अगर इससे बाहर आपको कोई प्रॉब्लम होती है, मतलब कंडक्शन नहीं हो रहा है, आपको आवाज़ यहाँ से यहाँ तक आई और ये जो हड्डियाँ होती हैं इस आवाज़ को बढ़ा करके अंदर भेजती हैं और ये जो है इसको इलेक्ट्रिकल सिग्नल में बदल करके ब्रेन को भेजता है। तो अगर आपके यहाँ से लेकर इस भाग में कोई प्रॉब्लम आ रही है, मतलब आपकी आवाज़ जो आप सुन रहे हैं वही अंदर नहीं जा रही है, तो उसको बोलते हैं कंडक्शन में एरर हो रही है, तो उसको बोलते हैं कंडक्टिव hearing loss. लेकिन अगर आपको प्रॉब्लम यहाँ पर आ रही है, यहाँ पर कोई प्रॉब्लम नहीं है, यहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं है, आपके इंटरनल ईयर में कोई प्रॉब्लम आ रही है, तो उसको बोलते हैं सेंसरी hearing loss या सेंसोरी न्यूरल hearing loss भी बोलते हैं। तो दो तरह की कैटेगरीज होती हैं, एक कंडक्शन में प्रॉब्लम आ रही है और एक सेंसेस में प्रॉब्लम आ रही है, जो कि नर्व सेल्स आपके बन ही नहीं रहे हैं, नर्व सेल्स आपके सिग्नल्स को ब्रेन तक लेके जा ही नहीं रहे हैं। तो ये ईयर का स्ट्रक्चर है, बहुत क्लियर, बहुत अच्छी ड्राइंग नहीं है मेरी, बट स्टिल आपको समझ में आ गया होगा कि जो कंडक्शन में प्रॉब्लम होती है उसको कंडक्टिव hearing loss बोलते हैं, और जो इंटरनल ईयर में प्रॉब्लम होती है जिसमें सिग्नल ब्रेन को जा ही नहीं रहा है उसको बोलते हैं sensory neural hearing loss. Causes की अगर हम बात करें तो सबसे बड़ा जो रीज़न होता है वो एज ही होता है। एज के साथ हमारे सारे सेंसेस कमज़ोर पड़ते हैं तो हियरिंग में भी प्रॉब्लम आती है, सुनाई देना कम हो जाता है। ये mainly sensory neural hearing loss होता है। तो फ्रेंड, जो सेंसोरी न्यूरल hearing loss होता है ये एक तरह से परमानेंट होता है, इसको ठीक करना मुश्किल होता है। लेकिन अगर कंडक्शन में प्रॉब्लम आ रही है, मतलब आपके जो आउटर ईयर है, मिडिल ईयर है, वहाँ पे प्रॉब्लम आ रही है, उसको ठीक करना ईजी होता है।
और कॉजेज़ की अगर हम बात करें तो अगर आपके कान में चोट लग गई है, कोई बॉल आके लग गई है या किसी भी तरह की इंजरी हो गई है, आप गिर पड़े हैं एक्सीडेंट के बाद, तो कान के जो पर्दे में प्रॉब्लम आती है उसके कारण भी आपको hearing loss की प्रॉब्लम हो सकती है। या कान में बार बार इन्फेक्शन होता रहता है, ओटाइटिस मीडिया जिसको बोलते हैं, उसके कारण भी हो सकता है। या आपके कान की हड्डी बढ़ी हुई हो सकती है, या कई बार जो और दूसरी क्रॉनिक डिजीज़ होती हैं उसके कारण भी होता है। इसके अलावा एक बहुत बड़ा जो कंट्रीब्यूशन कर रहा है hearing loss का वो है meniers disease. meniers disease के ऊपर मैंने सेपरेट वीडियो भी बनाई है, उसमें मैंने सब कुछ एक्सप्लेन किया है और उसमें भी hearing loss होता है। और ये सबसे बड़ी जो स्ट्रेस वाली बात इसलिए है क्योंकि जो मेनियर डिजीज़ होता है मेनली मिडिल एज में हो जाता है। तो जिन लोगों को मेनियर डिजीज़ हो जाता है उनको hearing loss थोड़ा जल्दी स्टार्ट हो जाता है और कई बार ये परमानेंट होता है क्योंकि मेनियर डिजीज़ हमेशा इंटरनल ईयर से रिलेटेड होता है। मेनियर डिजीज़ में चक्कर के साथ आपको जो सुनने की शक्ति में कमी आती है। इसके अलावा एक कंडीशन जो hearing loss में देखी जाती है वो होता है एकॉस्टिक न्यूरोमा। मतलब आपको जो ये आपकी जो कॉक्लिया है, जो इंटरनल ईयर, मैंने यहाँ पे बताया कि ये जो इंटरनल ईयर है यहाँ पर ये जो सिग्नल्स भेजता है, यहाँ पर कोई ट्यूमर हो जाए, वहाँ पे कोई ग्रोथ हो जाए, वहाँ पे कोई बेनाइन ग्रोथ हो जाए, तो उसमें जो प्रॉब्लम आती है वो एकॉस्टिक न्यूरोमा होती है। उसके कारण भी सेंसोरी न्यूरल लॉस होता है। तो जब हम सुनते हैं तो हमारी जो भी आवाज़ हमारे कान में जाती है, कान में जाने के बाद वो छोटी छोटी हड्डियाँ जो हमने ड्रॉ की थी उसमें जाती है, उस आवाज़ की ये जो फ्रिक्वेंसी होती है उसको एम्पलीफाई करके ये इंटरनल ईयर में भेजती है। इंटरनल ईयर में जो कॉक्लिया है, जो मैंने स्नेल जैसा बनाया हुआ है, वो हमारे ब्रेन को सिग्नल भेजती है। तो इस पूरे पाथवे में कहीं पे भी अगर प्रॉब्लम आती है तब आपको hearing loss की प्रॉब्लम हो सकती है। इसके अलावा एक बहुत कॉमन रीज़न जो बच्चों में देखा जाता है वो है hearing loss में वैक्स की प्रॉब्लम रहती है। अगर वैक्स बहुत ज़्यादा हो गया तो अगेन कंडक्शन नहीं हो पाएगा, साउंड अंदर नहीं जा पाएगा, उसके कारण भी होता है। एक बहुत इंपॉर्टेंट रीज़न जो आजकल देखने को मिल रहा है, आजकल के लाइफस्टाइल से रिलेटेड है, वो है यूज़ ऑफ हेडफोन्स। बहुत सारे लोग यूज़ ऑफ बहुत ज़्यादा देर तक हेडफोन्स यूज़ करते हैं लगातार। वो जो नर्व सेल्स होते हैं, हमारे ऑडिटरी नर्व्स जो होती है वो लगातार एक्टिव रहती है, तो उसके कारण भी कई बार वीकनेस आती है, हियरिंग में वीकनेस आती है और ये कई बार परमानेंट भी होती है। फ्रेंड्स, कई बार ऐसा भी होता है कि आपने कान में हेडफोन लगाया हुआ है, उसके बाद अचानक से आपको कॉल आ जाती है और वॉल्यूम काफ़ी हाई पे रहता है, तो एकदम से आपके कान में जो तेज़ आवाज़ जाती है उसके कारण भी ये प्रॉब्लम होती है। बहुत सारे लोग हैं जो रोड पर जिनका घर होता है, जहाँ पे दिन रात व्हीकल्स की आवाज़ आती रहती है, या फैक्ट्रीज़ के पास रहते हैं जहाँ पर बहुत तेज़ साउंड होता है, तो लगातार कांस्टेंट अगर आप साउंड एरिया में रहते हैं तो उसके कारण भी आपको hearing loss होती है। इसके अलावा जो लोग एंटीबायोटिक्स बहुत ज़्यादा लेते हैं, जो स्टेरॉइड्स लेते हैं, उनके अंदर भी hearing loss की प्रॉब्लम होती है। इसके अलावा कई बार बर्थ डिफेक्ट के कारण भी hearing loss होता है। बर्थ डिफेक्ट में बच्चा शुरू से ही नहीं सुन पाता है, उसके अंदर जो छोटी छोटी सी हड्डियाँ मैंने ड्रॉ की थी, स्टेपिस, इनकस और मेलियस, उसके अंदर प्रॉब्लम होती है। मतलब वो हड्डियाँ आपस में कोऑर्डिनेट नहीं कर पाती हैं, वो सिग्नल अंदर नहीं दे पाती हैं, या कोई भी प्रॉब्लम जो जन्म से रिलेटेड होता है, बर्थ डिफेक्ट में भी ये प्रॉब्लम हो सकती है।
तो ये सारे रीजंस हैं। और अगर हम बात करें कि इसके मैनेजमेंट की, तो इसका मैनेजमेंट आपको खुद करना होगा। अगर आपको खुद को प्रॉब्लम है तब आपको क्या करना है, अगर आपकी फैमिली में किसी को hearing loss की प्रॉब्लम है तब आपको क्या करना है। सबसे पहले अगर आपकी फैमिली में किसी को hearing loss की प्रॉब्लम हो रही है तो सबसे पहली चीज़ जो आपको करनी है वो है उनको सपोर्ट करना है। आपको क्लियरली बोलना है, थोड़ा धीरे धीरे बोलना है और थोड़ा सा वॉल्यूम को अप करके बोलना है, जैसे कि वो आपके शब्दों को सही से सुन पाएँ, सही से उनके अंदर वो आवाज़ जाए और सही से वो आवाज़ ब्रेन तक जाए और वो ब्रेन उसको सही से इंटरप्रेट कर पाए। इसके अलावा जो लोगों को hearing loss की प्रॉब्लम होती है उनके सामने सिर्फ एक समय पर एक ही इंसान बोले। कई बार ऐसा होता है कि बहुत सारे लोग एक साथ बोलते रहते हैं तो ब्रेन उनका डिसाइड नहीं कर पाता है कि कौन सी चीज़ को पिक करना है, कौन सी चीज़ को नहीं पिक करना, तो कन्फ्यूज़न हो जाती है, वो समझ नहीं पाते हैं, वो सुन नहीं पाते हैं कि उनको क्या सुनाई दे रहा है। कई बार ऐसे पेशेंट को डिप्रेशन का शिकार होना पड़ता है क्योंकि उनको लगता है कि उनके अंदर बहुत बड़ी कमी आ गई है, वो बाहर जाएंगे तो उनको सुन नहीं पाएगा। या कई बार ऐसे लोग होते हैं जो उनको लगता है कि उनके पीछे कोई जो लोग बात कर रहे हैं वो कैसी बात कर रहे हैं, उसको सोच करके वे बहुत परेशान हो जाते हैं। तो ऐसे में आपके फैमिली मेम्बर को सपोर्ट करना है। और ये जो ट्रीटमेंट होता है, अगर कंडक्शन में कोई प्रॉब्लम है, अगेन मैंने बताया कि वो ठीक हो जाएगा। सेंसोरी न्यूरल अगर प्रॉब्लम है तो उसके साथ थोड़ी कॉम्प्लिकेशन हो सकती है। अगर हम इसके ट्रीटमेंट की बात करें तो इसके ट्रीटमेंट में meniers disease है अगर, तो meniers disease को ठीक करना है, वैक्स है तो वैक्स को निकालना है, और ओल्ड एज के केसेस में हियरिंग एड दिया जाता है। अगर सेंसोरी न्यूरल hearing loss हो रहा है, एस एन एच एल हो रहा है, तब आपको कई बार पेशेंट को कॉक्लियर इम्प्लांट लगाने के लिए बोला जाता है, जो कि अगेन काफ़ी ज़्यादा एक्सपेंसिव है और सब लोगों को ये सूट भी नहीं करता है। तो हियरिंग एड और कॉक्लियर इम्प्लांट या जिस रीज़न के कारण आपको hearing loss हो रहा है उसका ट्रीटमेंट होता है। homeopathic मैनेजमेंट की बात करते हैं तो फ्रेंड्स, homeopathy में मेरे पास बहुत सारे केसेस आते हैं, स्पेशली meniers disease के कारण जिनको hearing loss हो रहा है उनके केसेस भी आते हैं, या बहुत सारे लोग हैं जो tinnitus की प्रॉब्लम के साथ आते हैं, जिसमें कान में एक अजीब सी बजिंग साउंड आती है। और अगेन ये जो tinnitus होता है आपके इंटरनल ईयर से रिलेटेड होता है, आपके अंदरूनी कान से नहीं, कान के अंदर जो ब्रेन से कनेक्शन होता है आपके कान के अं-, अंदर वाले स्ट्रक्चर का, उससे इसका कनेक्शन होता है। तो बहुत सारे लोग टिनियर, meniers disease और tinnitus के लिए आते हैं। तो मैं बात करती हूँ उन इंपॉर्टेंट मेडिसिन की जो ऐसे पेशेंट्स को मैं फ्रीक्वेंटली प्रिस्क्राइब करती हूँ और जिसके अच्छे रिजल्ट्स मिलते हैं। सबसे पहली मेडिसिन है टेल्यूरियम। टेल्यूरियम एक कान की बहुत इंपॉर्टेंट मेडिसिन है। इसको तब दिया जाता है जब आपके कान में deafness की प्रॉब्लम आ रही है, क्योंकि आपके कान के अंदर इन्फेक्शन हुआ था, आपके कान में से बहुत सारा लिक्विड या जो पस टाइप का फ्लूइड होता है वो निकलता था, बार बार आपको क्रॉनिक इन्फेक्शन होता रहता था कान में, और अब आपके कान में जो सुनने की शक्ति है वो कमी हो गई है। तो ऐसे केसेस में हम टेल्यूरियम देते हैं। नेक्स्ट मेडिसिन की अगर बात करें तो नेक्स्ट मेडिसिन है मेफाइटिस, M E P H I T I S. ये उन पेशेंट को दी जाती है जिनके अंदर सुनने की शक्ति आई ही नहीं थी, डेवलप ही नहीं हुई थी। मतलब अगर बर्थ डिफेक्ट के कारण छोटे बच्चों में आ, सुनने की शक्ति में कमी हो रही है या सुनने की शक्ति डेवलप ही नहीं हुई है, तो ऐसे केसेस में देते हैं मेफाइटस। मेफाइटस को मोस्टली थर्टी पोटेंसी में दे सकते हैं। नेक्स्ट मेडिसिन की अगर हम बात करें तो नेक्स्ट मेडिसिन है चीनोपोडियम।
chenopodium में एक बहुत ही पिक्यूलर सिम्टम देखने को मिलता है कि पेशेंट को हर आवाज़ सुनाई देती है लेकिन लोगों की आवाज़ नहीं सुनाई देती, नॉर्मल जो कन्वर्सेशन होती है वो नहीं सुनाई देता है। तो ऐसे केसेस में देनी होती है chenopodium. जो नॉर्मल हम कन्वर्सेशन करते हैं उसमें हमारा जो साउंड होता है वो सिक्सटी डेसिबल का होता है, लेकिन जो पेशेंट होता है वो उसको पिक ही नहीं कर पाता, बल्कि दूसरी आवाज़ें उसको सही से सुनाई देती हैं। तो ऐसे केसेस में हम chenopodium देते हैं। नेक्स्ट मेडिसिन की बात करते हैं। नेक्स्ट मेडिसिन है मूलियन ऑयल। मूलियन ऑयल उन केसेस में बहुत इफेक्टिव हो जाती है जिसमें कान में बहुत ज़्यादा वैक्स रहता है, कान में पेन रहता है, कान में बहुत ज़्यादा गंदगी जमा हो गई है, तो ऐसे केसेस में मुलियन ऑयल क्यू को हम देते हैं। इसको हम कान में डायरेक्टली डालने के लिए देते हैं। पूरी तरह से वैक्स भी क्लीन हो जाता है और सुनने की जो शक्ति है, अगर कंडक्शन में प्रॉब्लम है तो बिल्कुल ठीक हो जाती है। इसके अलावा नेक्स्ट मेडिसिन की अगर हम बात करें, नेक्स्ट मेडिसिन जो बहुत ज़्यादा अच्छा काम करती है वो है थेरेडियन। थेरेडियन को हम देते हैं meniers disease में, जिसमें पेशेंट को सुनने की शक्ति तो कम हो ही रही है, साथ के साथ चक्कर की समस्या भी बनी रहती है और थोड़ी सी भी तेज़ आवाज़ सुनने के बाद उसका सिर ऐसा लगता है कि घूम जाएगा। तो ऐसे केसेस में हम थेरेडियन देते हैं। थेरेडियन को लोअर पोटेंसीज में ही देते हैं। नेक्स्ट मेडिसिन की बात करें तो नेक्स्ट मेडिसिन है आर्निका। आर्निका अगर आपको चोट लगने के बाद या कोई भी इंस्ट्रूमेंटेशन करने के बाद या कई बार बच्चे जो स्टिक होती है कान में डाल लेते हैं, कुछ भी ऐसी चीज़ जिसमें कान का पर्दा आपका फट गया हो, होल हो गया हो, परफोरेशन हो गई हो, या कान के अंदर से कोई इंजरी हो गई जिसमें से ब्लीडिंग वगैरह हो गई हो या चोट बहुत तेज़ लग गई हो, तो उसके कारण अगर आपको प्रॉब्लम होती है तब उसमें हम आर्निका देते हैं। अगेन आर्निका को हम थर्टी पोटेंसी में देते हैं। फ्रेंड्स, इसके अलावा एक मेडिसिन है काली म्यूर। काली म्यूर भी एक बहुत इंपॉर्टेंट मेडिसिन है जो हम देते हैं अगर कान में से बहुत समय से कान बहने की शिकायत आती है और धीरे धीरे अब सुनाई नहीं देता है, उन केसेस में हम काली म्यूर देते हैं। काली म्यूर को हम ट्राइचुरेशन में सिक्स एक्स या थ्री एक्स पोटेंसी में दे सकते हैं। और नेक्स्ट मेडिसिन की अगर हम बात करें तो नेक्स्ट मेडिसिन है हमारी सोराइनम। सोराइनम ऐसे केसेस में दी जाती है जहां पर आपको कोई रीज़न नहीं पता लगता है, ऑडियोमेट्री में भी आपको कुछ समझ में नहीं आता है, आपने चेक कराया उसके बाद ऑडियोस्कोप में भी कुछ नहीं समझ में आया, तो उनके बाद कोई भी रीज़न अगर नहीं पता चल रहा है तो उनके केसेस में हम सोराइनम देते हैं। तो फ्रेंड्स, ये कुछ सैम्पल homeopathic मेडिसिन है या कह सकते हैं कि फ्रंट रनिंग homeopathic मेडिसिन है जो कि hearing loss के केसेस में दी जाती हैं। तो बहुत सारे लोग जिनको बहुत जल्दी hearing loss की प्रॉब्लम स्टार्ट हो जाती है, पूरा एक ईयर में तो बिल्कुल सुनाई देना ही बंद हो गया है, अगले ईयर में भी आवाज़ कम होने लग गई है, अगर वो स्टार्टिंग से ही homeopathic मेडिसिन कंसल्ट करके डॉक्टर से लेना स्टार्ट कर देते हैं तब ये काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव है और hearing loss को रोकती भी है। साथ के साथ जो ऑलरेडी आपके hearing loss हो चुकी है, जो नर्व सेल्स में डैमेज हो चुका है, उसको भी ये कई बार रिन्यू करती है। लेकिन कौन सी मेडिसिन आपको कितनी पोटेंसी में और कितने समय तक लेना है ये डिपेंड करता है कि आपकी जो hearing loss है उसका क्या रीज़न बन के आता है। इन homeopathic मेडिसिन को आप ले सकते हैं, लेकिन आपको इस बात का ध्यान रखना है कि अगर आपको अचानक से बहुत ज़्यादा सेंसिटिविटी टू लाइट हो जाती है, आपकी जो गर्दन है बिल्कुल अकड़ सी जाती है, आपका बैलेंस थोड़ा सा ख़राब होने लगता है, या आप बहुत ज़्यादा जो आपको गुस्सा बहुत ज़्यादा आने लगता है और आपको बहुत ज़्यादा ठंड लगने लगती है, अगर आपको ये सारे सिम्टम्स मिलते हैं तो नियरेस्ट डॉक्टर को ज़रूर मिले, तुरंत के तुरंत आप जाएं, ये एक इमरजेंसी सिचुएशन हो सकती है। तो फ्रेंड्स, ये सारी इन्फॉर्मेशन थी hearing loss के कॉजेज, सिम्टम्स और homeopathic treatment के बारे में।
अगर आप मुझसे अपॉइंटमेंट बुक करना चाहते हैं तो क्लिनिक के number seven zero one seven double nine one nine four zero पर अपना अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। अगर आप मुझसे डायरेक्टली बात करना चाहते हैं तो कॉल मी फॉर ऐप का यूज़ कर सकते हैं, जिसकी बाकी की डिटेल्स डिस्क्रिप्शन में दी हुई हैं। Wishing you very good health. Thanks for watching.